अशोक स्तम जो हमारा रास्टिर चिन है जिसे अशोक के साशन काल में शान्ती और शौरी का प्रतीक माना गया था अशोक स्तम का साफ मतलब है कि हम सेर की तरह ताकतवर तो हैं लेकिन फिर भी खामोश हैं खामोश रहनी का मतलब है कि हम शान्ती में भरोशा रखते हैं लेकिन प्रधान मंद्री नरिंद्र मोदी के द्वारा सान्षथ भवन में दहारते हुए अशोक स्थम्भ की स्थापना की गई है मतला दें कि अब जब से इस अशोक स्थम्भ की स्थापना हुई है तब से कई सारे सवाल उठने रगे हैं कई अन्द भक्तों के द्वारा तरह तरह की बाते होनी भी सुरू हो चुकी है कोई यह कह रहा है कि यह नया भारत का नया असोक स्तंभ है इसलिए यह नया अफतार में आया है तो वहीं कोई कुछ और बाते कर रहा है तो इसी बीच आपको बतला दें कि बॉलिवुद के एक्टर अनुपम खेर का बयान भी इसे ले कर सांदे आया है जिसमें वह बीचेपी को सपोर्ट करते हुई या लिखते नजर आ रहे हैं कि अरे भाई यह सेर है तो दाथ तो होगी ही जरूरत पड़ी तो काट भी सकता है तो वहीं उनके इस बयान पर एक यूजर ने जवाब देते वे रिखा कि सर सेर काटता नहीं खा जाता है जहां असोकस्तम सांती और शौर्य का प्रतीक है तो वहीं इस तरह से असोकस्तम के जीन के साथ में बदलाव करना क्या सही है इसले कर कि हर कोई अपनी अपनी राय रख रहा है इसले कर आपी क्या राय है हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बतलाईएगा ब्योरो सिरी पोस्ट लाई